डियर कैंडिडेट्स, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि उत्तराखंड पब्लिक सर्विस कमीशन के द्वारा JE का एग्ज़ाम सात मई से लेके दस मई के बीच कंडक्ट कराया गया था और तब से लेके अभी तक सभी कैंडिडेट के मन में एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ को लेकर एक्साइटमेंट है। तो मुझे लगा कि इसी क्रम में आपके साथ एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ शेयर की जाए, जिससे आप इंटरव्यू की प्रिपरेशन के लिए और एनर्जेटिक हो सको। हालांकि कुछ यूट्यूब चैनल के माध्यम से, कुछ वेबसाइट के माध्यम से JE exam की एक्सपेक्टेड कट ऑफ बता दी गई है, लेकिन एक एनालिसिस के बाद, एग्ज़ाम लेवल को देखने के बाद, कैंडिडेट के द्वारा अटैम्प्ट किए अटैम्प्ट किए गए क्वेश्चन को देखने के बाद और आंसर की आने के बाद कैंडिडेट के द्वारा कितने क्वेश्चन सही अटैम्प्ट किए गए और उनकी कितनी एरर्स रही है एग्ज़ाम में, वहीं साथ ही साथ परमिसिबल एरर्स को भी कंसिडर करते हुए और कैंडिडेट से एग्ज़ाम के बारे में बात करते हुए मुझे लगा कि आपके साथ एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ शेयर की जाए। ऐसी कट ऑफ जिसके अंतर्गत आपको ये लगे कि मुझे इंटरव्यू की प्रिपरेशन करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। तो हमने इसी क्रम में कुछ कैंडिडेट से बात की। तो सबसे पहले मैं आपका थोड़ा सा टाइम लेना चाहता हूँ, क्योंकि इस एग्ज़ाम के बारे में जो कैंडिडेट्स की राय है वो आपके साथ शेयर करना बहुत ज़रूरी है। आप देख सकते हैं कि जैसे आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है कि जो JE का एग्ज़ाम हुआ था तो उसमें चार एग्ज़ाम होने थे। पहले दो एग्ज़ाम जिसमें एक जर्नल हिंदी का था, दूसरा जर्नल इंग्लिश का था और बाकी दो टेक्निकल एग्ज़ाम होने थे जो सभी के ब्रांच के लिए अलग अलग थे। तो कुछ कैंडिडेट्स ने हमें बताया कि जो जर्नल हिंदी और जो जर्नल इंग्लिश का एग्ज़ाम रहा है उसमें जो एग्ज़ाम का लेवल था वो इजी टू मॉडरेट लेवल था। तो ऐसी कंडीशन में जब कैंडिडेट्स ने कहा कि एग्ज़ाम का जो लेवल था वो इजी टू मॉडरेट लेवल का था, तो उनके द्वारा मैक्सिमम क्वेश्चन अटैम्प्ट किए गए हैं। और सेकंड पार्ट जो टेक्निकल पार्ट था उसमें कैंडिडेट्स ने बताया कि जो एग्ज़ाम का लेवल था वो मॉडरेट टू हार्ड था। तो क्वेश्चन तो कैंडिडेट्स ने उसमें भी अटैम्प्ट किए हैं और काफ़ी अच्छी संख्या में अटैम्प्ट किए हैं, लेकिन आंसर के आने के बाद कुछ परमिसिबल एरर्स रही है। तो इन सभी बातों को देखते हुए और कैंडिडेट से बात करने के बाद एक जर्नल कट ऑफ जो होनी चाहिए, या मुझे लगता है कि ऐसी कट ऑफ जिसे जिसकी रेंज में आपको लगे कि मेरे मार्क्स हैं और मुझे इंटरव्यू प्रिपरेशन करनी चाहिए या आपको इंटरव्यू कॉल आ सकता है। तो ये कट ऑफ केवल एक इंटरव्यू कॉल के लिए है, इसका डिपार्टमेंट की कट ऑफ से कोई संबंध नहीं है। ये एक जर्नल आइडिया को, कुछ फैक्ट्स को एनालिसिस करने के बाद प्रिपेयर की गई है, तो आप इसे एक्चुअल कट ऑफ मानकर मत चलिए। तो चलिए ज़्यादा समय न लेते हुए आपके साथ हम कट ऑफ को शेयर कर रहे हैं। डियर कैंडिडेट्स, जैसे कि आप अपने मोबाइल की स्क्रीन पर देख पा रहे हैं कि जो UK PSC JE की एक्सपेक्टेड कट ऑफ है, इसमें हमने एक जनरल आइडिया लिया है कि जो मेल और फीमेल कैंडिडेट्स हैं उनको भी एक ही साथ इंक्लूड कर लिया गया है। एक मार्क्स की रेंज बनाई गई है जिसके अंतर्गत आप सभी को एक सेफ जोन दिखाई देगा। यदि आपके मार्क्स इसके बीच आते हैं तो आप समझिए कि एक सेफ जोन में है और आप इंटरव्यू की प्रिपरेशन कर सकते हैं। हालांकि अगर कुछ कैंडिडेट्स के मार्क्स इससे कम हैं और उन्हें लगता है कि नहीं मेरा सिलेक्शन हो जाएगा, मुझे इंटरव्यू कॉल आ सकता है, तो वे भी इंटरव्यू की प्रिपरेशन करें। तो इसमें आप देख सकते हैं, जैसे कि आपको डिस्प्ले पर दिखाई दे रहा है, तो जैसे कि आप कैटेगरी वाइज कट ऑफ देख पा रहे हैं, तो इसमें ज-, अगर इस एक्सपेक्टेड कट ऑफ में जनरल की बात की जाए तो आप देख सकते हैं कि 500 से 550 के बीच की रेंज में जिन कैंडिडेट्स के मार्क्स आ रहे हैं तो वे ये समझ सकते हैं कि वे इंटरव्यू प्रिपरेशन के लिए एक सेफ जोन में हैं। यदि ओबीसी कैटेगरी की बात की जाए तो जिन कैंडिडेट्स ने 480 से four hundred five sorry four five hundred twenty के बीच मार्क्स अचीव किए तो वे समझ सकते हैं कि एक सेफ जोन में है। एस सी एस टी की बात की जाए तो जिन कैंडिडेट्स के 450 से 480 के बीच मार्क्स हैं तो वे समझ सकते हैं कि वे इंटरव्यू प्रिपरेशन के लिए सेफ जोन में है। आप नीचे देख सकते हो कि नोट में लिखा हुआ है it is only for interview call. तो ये जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ आपके साथ शेयर की जा रही है ये केवल एक इंटरव्यू कॉल के लिए है। देखिए, इसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि अगर कुछ कैंडिडेट्स को भी ये लग रहा है कि इससे कम कट ऑफ जा सकती है और उन्हें लगता है कि मुझे इंटरव्यू की प्रिपरेशन करनी चाहिए या मेरा इंटरव्यू का कॉल आ सकता है, तो इसमें कोई ऐसा डाउट नहीं है, वो इंटरव्यू की प्रिपरेशन कर सकते हैं, क्योंकि एक्सपेक्टेड कट ऑफ एक केवल अनुमानित कट ऑफ होती है जिसका डिपार्टमेंट की कट ऑफ से कोई संबंध नहीं होता। ये कुछ जनरल फैक्ट्स को ध्यान में रखते हुए एग्जाम लेवल और कैंडिडेट के द्वारा कितने क्वेश्चन अटैम्प्ट किए गए हैं और आंसर किए आने के बाद क्या निगेटिव मार्किंग मार्किंग रही, कैंडिडेट्स का क्या रिस्पॉन्स रहा और उन्होंने कितने मैक्सिमम मार्क्स अचीव किए हैं, तो एक एवरेज के आधार पर ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ हम तैयार करते हैं।
एक बात और मैं यहाँ पे आपसे शेयर करना चाहता हूँ कि ये जो कट ऑफ है, ये कट ऑफ केवल एक ब्रांच के एक ब्रांच के लिए नहीं है, बल्कि सभी ब्रांच को ध्यान में रखते हुए, चाहे वो मैकेनिकल ब्रांच के कैंडिडेट्स हों, सिविल ब्रांच के कैंडिडेट्स हों, इलेक्ट्रिकल ब्रांच के कैंडिडेट्स हों या फिर एग्रीकल्चर वाले कैंडिडेट्स हों, तो सभी ब्रांच के कैंडिडेट्स को ध्यान में रखते हुए कट ऑफ बनाई गई है। ये किसी एक ब्रांच से संबंधित नहीं है। तो आप जिस भी ब्रांच से आपने इस एग्ज़ाम को दिया है तो आप एक यहाँ से एक जनरल आइडिया ले सकते हैं कि मुझे इंटरव्यू की प्रिपरेशन के लिए कितने मार्क्स अचीव करने थे और मैंने कितने मार्क्स अचीव किए। तो यदि आप इस रेंज के अंदर हैं तो श्योर कि आप इंटरव्यू की प्रिपरेशन बिल्कुल करें। और यदि आपको लगता है इस इससे कम मार्क्स आपके और आपको लगता है कि इंटरव्यू कॉल आ सकता है, तो भी आप इंटरव्यू की प्रिपरेशन करें। तो इस वीडियो में बस यहीं तक। तब तक के तब तक के लिए आप सबको wish you all the best. Thank you.